बिस्मिल्ला रह्माल रहीम, असलाम नेकुम, welcome to office.com.pk आज का हमारा टोपिक है enzymes and enzymes में हम फर्स्ट अफॉर डिसकेस करेंगे activation energy को activation energy होती किया है minimum amount of energy that is required to start a biochemical reaction कोई हम यह biochemical reaction, biochemical का क्या मतलब है एक तो chemical reaction और ऐसा chemical reaction जो biological कामों से related हो तो ऐसे reaction को हम कहते है biochemical reaction, अब किसी भी biochemical reaction के start के लिए जो minimum energy, minimum head start हमें required होता है उस head start, उस energy को कहते है activation energy, activation energy की abbreviation है EA, EA इसको लिखा जाता है for short form के लिए और this is the minimum energy required, अब activation energy जो है यह act करती है as a barrier for the beginning of reaction अब कोई reaction अगर शुरू होना है तो वो बेटी करता रहेगा कि इतनी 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 उसको amount में activation energy प्रोवाइड हो तब वो start हो तो वीकेन आउसो से कि activation energy जो होती है यह as a barrier यानि कि barrier का मतलब होता है रुकावट यह एक रुकावट होती है किसी भी reaction को शुरू करने के लिए और अगर यह रुकावट जादा हो यानि कि activation energy की requirement किसी भी reaction को start करने के लिए जादा हो अगर किसी reaction की activation energy बहुत ज़्यदा है तो उसको कम करने के लिए enzyme अपना रूल प्ले करते है उसको थोड़ा कम कर देते हैं ताकि हमें अगर कमा माट में energy मिल रही है तो हम उसे को use करके वो अपना specific biochemical reaction शुरू करने और उसको process कर ले तो enzymes का यह बहुत बड़ा रूल यह होता है हमारे body के अदर furthermore enzymes क्या करते हैं उसकी detail चले हम पढ़ते हैं lowering of the activation energy करते किस तरीके से हैं यह second point है lowering of the activation energy किस तरीके से करते हैं यह जो होता है enzymes जो होते हैं यह substrate का shape जो होता है तो substrate एक ऐसा जो होते हैं जिसने IKER enzyme के अंदर act करना होता है enzyme attached हो heritage and furthermore उससे उसने product बनाने होते हैं तो substrate needs honour for españβ 아이 sinnes टॉर एक्टिविशन एनरजी मतरजों है कि सबस्ट्रेट moet उती है जो है लिए लगा ज़्मार एक्टिविशन एनरजी ङो दिए प्रवं से Hm Curd जुू है कि अद्टिव एक्टिवीशन एनरजी जो जो और झाए हुआ पचाए लोगा है। तो अब उसके लिए इनर्जी रिक्वाइड नहीं है, तो एंजायम हमारे जल्दी में आकर एक काम कर देते हैं ठीक है, उसके इलावा फिर इस तरह से यह होता है कि जब आपको सब्स्ट्रेट का शेप करना जरूरी था तो वो हमारा काम जो है activation energy से होना था, लेकिन activation energy अतनी अन है ती तो हमारे ये काम आके जो है enzymes कर देते हैं 59. останच वाएक जर्द हमारे शेयर कता हैं कुछ डिफरेंट बाइयो केमिकल रियक्शन डिसकस कर रहे हैं अब केमेस्टरी भी इसके इंदर इंवालब है आइंज भी हमारे बॉड़ी में डिफरेंट जगों में मुझूद होते हैं तो पॉजिटेव नेगेटिफ चार्ज हो सकता है कि सब्स्ट्रेट के उपर अलड़ हुज हो सकती हैं तो उसके लिए इंजाीम किया करते हैं वह आकर हमारे चार्ज वगार का इस सारा सब्स्ट्रेटS ऑम करते को ने करें रिक्वाइस, ने करते हैं जर्ड़ को सब्स्ट्रिभिचन का कुढ़ेंगेगे पर के बीक्तिव में क्भॉय का होके मार्का अलड़ी स थर्ड यह होता है कि enzyme also lower activation energy by bringing substrate and correct orientation to react अब for example हमारे पास यह गयो chemical reaction होना है इसमें प्रोसेस में हमारा substrate जो है वो कहीं किसी form में पढ़ा हुआ है किसी भी orientation में किसी भी तरीके से कहीं उटा सीधा पढ़ा हुआ है और उसी orientation याईनि कि किस orientation का मतलब होता है किस orientation is like किस अंदाज में किस तरीके से किस sequence में substrates कहां पे मौझूद है अब इस sequence को ठीक करने के लिए activation energy required है तो यह काम activation energy हमें इसमें अवेलेबल लहीं है अगर अगर अवेलेबल हो भी जाए तो हमारा biochemical reaction को इसको head start मिलने के लिए जो है बहुत टाइम लगेगा तो इसके लिए क्या होता है कि enzymes क्या करते है कि उसकी orientation उसकी sequence होती है substrate की पर जदी जदी आपे ठीक कर देते हैं ताके activation energy के लिए काम कर देते हैं आके इसे लिए हमारी activation energy by coming up reaction के लिए low हो जाती है तो enzyme का basic के लिए काम होता है कि activation energy आके low कर देते हैं ताके जो process जहां होना है जो reaction जहां पर होना है वो reaction वहां पर जदी हो जाए अब यह थोड़ा सा आगे नीचे graph है जो किस चीज़ को further more explain करेगा यह हमने x-axis पर show किया है energy के level को और हमने y-axis पर show किया है progress of reaction ठीक है अब for example हमारे पास enzymes मौझूद नहीं है तो यह हमारी जो black में जा रहा है figure यह हमारा reaction का level है जो कि without enzyme है activation energy इतनी जदा required होगी without enzyme अब आप खुद देख लें कि एक biochemical reaction को start के लिए इतनी जदा energy में चाहिए होगी फिर कहीं जाके वो यहां पर आके जो यह इसकी peak है यहां पर process में यहां पर peak of the reaction हो रहा होगा और फिर कहीं जाके वो यहां नीचे जो है products बनेगे यहां पर मैं mention कर दूँ यह substrates हैं अब substrates यह activation के लिए इतनी हाइर माउड में यह चाही थी हमें यह activation energy चाहिए थी without an enzyme यह जो black figure है अगर हमारे पास enzymes मौझूद होगे जो कि यह blue marker की blue lining से हमें दिखाई दे रहा है जब हम पास enzyme मौझूद होंगे तो वो 3 explain की हैं मैंने point prior से वो सारे काम करेंगे different all functions होते है enzymes वो करेंगे और हमारी activation energy यहां से यहां लेकर आदेंगे which means कि हमारे reaction को बस इतनी सी energy देने पड़ेगी यह नहीं कि low कर दी उसने इतनी सारी energy यहां से अब आप यह देख सकते हैं कि यह इतनी यह सारा figure जो है यह उसने low कर दी है enzyme ठीक है हमे अगर 1000 kJ activation energy चाहिए थी पहले तो हमें 500 या 700 चाहिए होगी to start a process to start a specific biochemical reaction अब यह इतना इन्होंने low कर दिया और यह हमारे blue figure आप देख सेते हैं कि बस हमें थोड़ी सी energy देनी पड़ी और हमारा process जो है वो fasten up हो गया हमारा जो reaction है वो जल्दी हो गया and this all happened because of the enzymes enzymes ने आकर हमा बार उसका set कर दिया कहीं पर उसने orientation ठीक कर दी कहीं में सिर्फ एक होता है काम कहीं बेतियों काम भी उसने कर दी कहीं इसने सिर्फ दो काम जो जो requirement है biochemical reaction कि उसने वो की और activation energy lower कर दी और हमारे substrates से products बना दी है so this is how enzymes and activation energy का अपस में यह relation है